पहले पूछते हैं सत्तर साल में क्या किया, फिर कांग्रेस वाले दौरे हुए बताते हैं घमंड के साथ कि हमने ये कर दिया जी, हमने तो ये कर दिया, हमने ये बना दी, आईआईटी बना दी, यूनिवर्सिटी बना दी, कॉलेज बना दिए, हॉस्पिटल बना दिए, एयरपोर्ट बना दिए, रेलवे का भी डेवलपमेंट कर दिया, खाद की फैक्ट्री लगा दी, स्टील की फैक्ट्री लगा दी। और जैसे ही पता चलता है बस उसको प्राइवेटाइज कर देना है या बेच देना है। एक ऐसी सरकार जिसको यह भी नहीं पता कि हमारे पूर्व के सरकारों ने क्या किया, तो बड़ा आश्चर्य होता है कि हम कैसे देश में रह रहे हैं। पहले पूछते हैं कि क्या किया और जैसे ही पता चलता है बेच देते हैं या प्राइवेट हाथों में दे देते हैं। किसी भी देश के विकास के लिए सबसे ज्यादा जरूरी चीजें जो होती है उनमें शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, बिजली और उद्योग धंधे। लोगों को शिक्षित होना बहुत जरूरी है। लोग शिक्षित होंगे तो अपने दूसरे उद्योग धंधे भी कर सकते हैं, अपने लिए कोई छोटे रोजगार भी कर सकते हैं। खेतीबाड़ी करने के लिए भी पढ़ा लिखा होना जरूरी है। शिक्षा का स्तर बहुत खत्म होते जा रहा है हमारे कुछ राज्यों में। साउथ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, साउथ के लोग बहुत आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन हमारे जो मेन जो हार्ट है india का, उसको बिल्कुल खत्म कर दिया गया। बिहार और उत्तर प्रदेश में शिक्षा का स्तर बहुत ही नीचे गिरता जा रहा है। यहाँ बहुत I S I P S बनते थे, वो भी सरकारी स्कूल से। सरकारी स्कूलों का हालत तो आप देख ही रहे हैं क्या हुआ। न टीचर है, बिल्डिंग ध्वस्त है, और जिनके पास पैसा है उनके बच्चे तो प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे हैं, शहर के बाहर भी पढ़ रहे हैं, विदेशों में भी पढ़ रहे हैं। गरीब के बच्चों को न्याय नहीं मिला और उनको पढ़ने के लिए ढंग का स्कूल नहीं है। मिड डे मील तो दे दिए, लेकिन स्कूल ढंग का नहीं दिया, उससे काम नहीं चलेगा। कॉन्ट्रैक्ट वाले टीचर से काम नहीं चलेगा। टीचर को परमानेंट करना था और उनसे ज़्यादा काम लेना था, सख्ती से काम लेना था और स्कूल को डेवलप करना था, जो नहीं हुआ। उसके बाद कोरोना काल में आपने देखा होगा हॉस्पिटल के बिना लोगों को कैसे मरना पड़ा। जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए हॉस्पिटल के लिए वो भी नहीं था किसी हॉस्पिटल में, कुछ भी नहीं, और लोग मर रहे थे। एक साथ बहुत सारे बीमार पड़ेंगे तो हॉस्पिटल की कमी पड़ेगी, लेकिन बेसिक नॉर्मल दिनों में भी हॉस्पिटल नहीं है, उसमें डॉक्टर नहीं है, मशीनें नहीं है और ऑक्सीजन की कमी होती है, लोग मरते हैं। पर जो विकसित देश है जहां पर भी America, England, Japan, China, France, इन सब देशों में आप चले जाइए और हॉस्पिटल देखिए और फिर अपने यहाँ का हॉस्पिटल देखिए। अपने यहाँ फाइव स्टार हॉस्पिटल बन गए हैं प्राइवेट, जहाँ आप अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे।
अगर किसी कारण से आपको भर्ती होना पड़ा तो 10 से 15 लाख आपकी पूरी संपत्ति बिक जाएगा, घर बिक जाएगा, फिर भी आप वहाँ से निकल के नहीं आ सकते। तो ये हाल है प्राइवेट हॉस्पिटल का। ये बाहर में नहीं है। वहाँ गवर्नमेंट के हॉस्पिटल और प्राइवेट हॉस्पिटल में आपको फर्क करना मुश्किल हो जाएगा। दोनों इतने अच्छे हालत में है, दोनों समान रूप से, और सबको इलाज ढंग से मिलता है, किसी के साथ भेदभाव नहीं। एक्सीडेंट अगर रोड पे हो गया तो आपको हेलीकॉप्टर से लेके जाएंगे, लेकिन भारत में तो मामूली एम्बुलेंस भी नहीं मिलता। लोगों को ई रिक्शा पर ऐसे ही ले जाते हैं जब तक सब कुछ काम तमाम हो जाता है। शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क अच्छी होनी चाहिए, बिजली 24 घंटे मिलने चाहिए। कहीं कहीं आज भी 24 बिजली नहीं है। गाँव में 2 घंटे 1 घंटे के लिए कभी बिजली मिला नहीं मिला कोई बात नहीं, लोग परेशान रहते हैं। उद्योग धंधे लगाने के बजाय उद्योग धंधों को नष्ट किया जा रहा है। प्राइवेट हाथों को दे रहे हैं, प्राइवेट वाले क्यों रखेंगे मैन पावर, उनको क्या पड़ी है? वो तो जितना मैन पावर उसको और कम कर देंगे, उसको हटा देंगे, और रोजगार कम होंगे, रोजगार के अवसर कम होंगे। जितना पैसा उद्योगपतियों का माफ किया जाता है, वो रोजगार खोलते हैं, रोजगार जिनको आप देते हैं उद्योगपतियों को, बैंक का पैसा लोन लेकर डूब जाते हैं और भाग जाते हैं, अकाउंट एनपीए हो जाता है। उतने पैसे से अगर कोई घाटे की कंपनी है उसको हम चला सकते थे और उससे हमारे नौजवानों को नौकरी तो मिला हुआ था, नौकरी तो मिल सकता है, वो नहीं हुआ। हमने देखा कि कंपनियां घाटे में है तो इनको हम बेच देते हैं, लेकिन घाटे वाले कंपनी की जगह सबको बेच दिया गया। जो फायदे वाली है उसको सबसे पहले बेचा गया, उससे उद्योगपतियों को फायदा हो रहा है, कूड़े के भाव में दिया जा रहा है। ये बहुत गलत है। नौजवान भटक रहे हैं, लोगों की नौकरी करने की उम्र सीमा निकल गई, सब लोग परेशान हैं और कंपनियों को बेचा जा रहा है और पूछ पूछ के बेचा जा रहा है। आपने क्या किया? मैंने ये किया। अच्छा तुमने ये किया, लाओ बेच देते हैं। चले थे कांग्रेस मुक्त भारत बनाने के लिए, वो नहीं हुआ। कांग्रेस और मजबूत हो गया। कई राज्यों में उनकी अपनी सरकार है, देश की जनता भी कांग्रेस का झुकाव भी कांग्रेस की तरफ है। अब ये सोचते हैं कि हम कांग्रेस को तो नहीं मिटा पाए, कांग्रेस की विरासत को ही मिटा देते हैं, उनके बनाए हुए चीज़ों को ही मिटा देते हैं। ऐसा कोई देश का प्रधानमंत्री नहीं कर सकता। ये काम इन्वेडर करते हैं, जो आक्रमणकारी होते हैं वो करते हैं। पुराने ज़माने में राजा एक दूसरे के राज्य पर अटैक करता था, सबसे पहले उसकी विरासत को ख़त्म करता था, नष्ट करता था। मुगलों भी हमारे ने भी हमारे देश में आकर यही किया। जो शुरू शुरू में आए थे, जो इन्वेडर के रूप में आए थे, वो लूटने के लिए आए थे, तो लूट के गए। कुछ यहाँ आके बस गए तो उन्होंने तो काम किया, उन्होंने तो अपना डेवलपमेंट किया, यहाँ रहे, यहीं के मिट्टी में मिट गए, यहीं खत्म हो गए, यहीं मर गए। लेकिन जो लूटने वाले आए थे वो इन्वेडर लूट के गए।
सरकार भी इसी तरह से इन्वेडर की तरह, कांग्रेस को नहीं मिटाना है, कांग्रेस नहीं मिट सकता तो उसके नामो निशान को मिटा देंगे। बाद में कोई कंपैरिजन ना कर पाए कि तुमने क्या किया। इतिहास में भाई तुमने कुछ तो किया नहीं, इन्होंने क्या किया, इन्होंने सारे प्राइवेट कर दिए, सब कुछ बेच दिया। कहीं भी चले जाइए, किसी भी कंट्री में जो प्राइम मिनिस्टर आते हैं, देश के जो सरकार नए बनती है, वो उनको आगे बढ़ाता है, उन चीज़ों को जो आपने बनाया, जहाँ छोड़ के दिया है, उसके आगे बढ़ा के ले जाता है। उसको बेचता नहीं है, उसको पीछे नहीं ले जाता। किसी कारण से अर्थव्यवस्था ध्वस्त हो जाती है तो वो चीज़ें वहीं के वहीं रहती है। फिर से जब अर्थव्यवस्था बढ़ेगी तो बढ़ेगा, लेकिन उसको बर्बाद नहीं किया जाता। यहाँ डिस्ट्रॉयर के रूप में काम किया जा रहा है। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है और निराशाजनक है। लोग परेशान हैं, सबके सब। किसानों ने एकता दिखाकर सरकार को झुका दिया, लेकिन युवा पीढ़ी आज भी परेशान है। उनको नौकरी मांगने जाते हैं तो लाठियाँ मिलती है और किसी को नौकरी नहीं दिया गया। सोच सकते हैं, फोटो खिंचाते हैं मजदूरों के साथ खाना खाते समय, मजदूरों के पैर धोते हैं, गरीबों को, दलितों को, कैमरा के सामने। चुनाव जब आता है, जब चुनाव नज़दीक आता है तो सबके सब दोस्त बन जाते हैं, अरे ये तो हम आप ही के बीच के हैं, हम तो आप ही के जैसे हैं। और जैसे ही चुनाव खत्म होता है उनको हज़ारों किलोमीटर पैदल चलने के लिए मजबूर कर दिया जाता है, उनको खाने के लिए नहीं मिलता, पानी के बिना तरफ तरफ के दम तोड़ देते हैं, बस नहीं दिया जाता, रेलवे को बंद करके उनको रोड पे भटकने के लिए छोड़ दिया जाता है। कोरोना काल में आप सबने देखा ही होगा क्या हुआ। बहुत दुखद है। मैं जब घूमता हूँ दिल्ली में, लोगों से मिलता हूँ, उनकी बातें सुनता हूँ तो बड़ा अजीब लगता है। अब विपक्षी पार्टियां भी अब बताने से कतराने लगे हैं, कहते हैं मैं क्यों बताऊं कि सत्तर साल में मैंने क्या किया, बताऊंगा तो फिर बेच देंगे। तो हंसी आती है इन, उनकी बातों पे। देश में क्या चल रहा है। जय हिंद, जय भारत।